नमस्कार दोस्तों, रामकला दोस्तों, pratapgarh blogs में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा भिंडी की अगेती और पिछेती खेती कब और कैसे करें। अगर आप भिंडी की खेती करना चाहते हैं दोस्तों तो जनवरी में स्टार्ट कर सकते हैं। कौन सा बीज है ये भी मैं आपको बताऊंगा और ये कब से कब तक हम इसकी बुआई कर सकते हैं। अगर अगेती खेती करना है दोस्तों तो जनवरी से स्टार्ट करना है। और इसमें दोस्तों आपको बताया जाएगा कि खेत किस तरह का होना चाहिए, एक एकड़ में हमें बीज कितना डालना है और जनवरी में हम बुआई करते हैं तो कब तक हमें इसका जो फल है भिंडी मिलने लगेगा, हम मार्केट में बेचने स्टार्ट कर देंगे। और मिट्टी किस तरह का होना चाहिए, टेम्परेचर की मात्रा क्या होनी चाहिए और गोबर खाद हमें कितना मात्रा में डालना है, खाद कितनी डालनी है, यूरिया कितनी देनी है, खेत किस तरह का होना जरूरी है, कौन सी मिट्टी में अधिक उत्पादन होगा और खेत का चयन हमें किस तरह से करना है, सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपको दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी वीडियो में आपको टोटल जानकारी मिल जाएगी। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। वीडियो को लाइक जरूर करें, ऐसा वीडियो देखना पसंद करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपका हमको सवाल सुझाव नीचे कमेंट जरूर करें। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, हमारे पेज, facebook page और इंस्टाग्राम पेज पर आप फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी हमें मैसेज कर सकते हैं। अगर हम दोस्तों बात करते हैं कि खेत की मिट्टी किस तरह का होना चाहिए, अगर आप बुआई करना चाहते हैं अगेती खेती जनवरी में, तो खेत की मिट्टी किस तरह का होना चाहिए, तो सबसे पहले दोस्तों आपको 3 से 4 बार जुताई करा देना है। मिट्टी इसकी भुरभुरी होना बहुत जरूरी है, एकदम मर कठोर नहीं होना चाहिए, भुरभुरी होनी चाहिए। भुरभुरी मिट्टी काफी जो है बढ़िया और उपयोगी होता है। अगर आपकी खेत में नमी कम है तो सबसे पहले उसमें एक बार पानी भरें, फिर पकने का इंतजार करें। जब खेत पक जाता है तब उसकी जुताई कराएं, तो अच्छे से क्या है कि उसका जो है भुरभुरीपन देखने को मिलेगी। अगर हम दोस्तों बात करते हैं कि किस मिट्टी में ज्यादा ग्रोथ इसका होता है, मिट्टी में दोस्तों कई मिट्टी आपको देखने को मिलेगी, किस मिट्टी में इसका ज्यादा ग्रोथ होता है, ज्यादा जो है पैदावार देती है, तो उसके लिए दोस्तों बलुई मिट्टी और दोमट मिट्टी काफी उपयोगी माना गया है। अगर दोस्तों हम गोबर की बात करते हैं, गोबर खाद जो सड़ी हुई गोबर है, एक एकड़ में हमें अगर डालना है गोबर खाद तो हमें कितनी मात्रा डालना है, तो इसमें लगभग दोस्तों आप 250 से लेकर 300 क्विंटल तक गोबर खाद डाल सकते हैं। वो भी दोस्तों सड़ी हुई गोबर खाद होना चाहिए, जिससे कि बढ़िया रहे और अच्छा भी रहे। रासायनिक खाद की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो फास्फोरस और पोटेशियम 20 से 25 किलो डाल देना है एक एकड़ में। अगर हम बात करते हैं यूरिया खाद की, तो यूरिया खाद की भी मात्रा दोस्तों 20 से 25 केजी इसमें डालना होगा। अगर हम बात करते हैं कि बीज की मात्रा कितनी है, अगर आप एक एकड़ खेत में अपने भिंडी की बुआई करना चाहते हैं तो कितनी मात्रा में बीज लगेंगे। बीज की मात्रा एक एकड़ में लगभग दोस्तों 10 केजी या थोड़ा बहुत कम या थोड़ा बहुत ज्यादा भी हो सकता है। अगर दोस्तों इसकी हम जनवरी में बुआई कर देते हैं तो हमें फल कब तक देना स्टार्ट कर देगा, कब इसे हम मार्केट में बेचना चालू कर देंगे। अगर दोस्तों आप जनवरी में स्टार्ट कर देते हैं, इसको बुआई कर देते हैं, बिजाई कर देते हैं, तब ये दोस्तों आपको मार्च के महीने में फल देना स्टार्ट कर देगा और आप मार्च के महीने के बाद इसको जो है अपना पैसा आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। आप काफी पैसा कमाएंगे क्योंकि उस समय जो है भिंडी की खपत ज्यादा होती है, रेट भी अच्छा होता है, रेट पर डिपेंड करता है। अगर इसके हम टेम्परेचर की बात करते हैं, कितनी इसके टेम्परेचर होना चाहिए बिजाई के बाद, तो जो पैदावार ग्रोथ होता है इसका, तो 15 सेल्सियस से ऊपर होना चाहिए टेम्परेचर, तब दोस्तों इसके लिए क्या है काफी बढ़िया और अच्छा माना जाता है। इसका जो है दोस्तों बुआई कब से कब तक कर सकते हैं। अगर हम दोस्तों बुआई की बात करते हैं तो जनवरी से इसका बुआई स्टार्ट हो जाता है और आप जो है फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, इन महीनों तक के आप कर सकते हैं। अगेती खेती करना है तो आपको दोस्तों चाहिए कि हमें जनवरी में बुआई कर देना है, जनवरी के महीने में इसकी बिजाई कर देना है। अगर हम बात करते हैं कि एक पौध से दूसरे पौधे की दूरी कितनी रखनी है, जैसे हम बिजाई करना चाहते हैं तो ये हमारा एक पौधा हो गया, तो दूसरे पौधे की जो हम दूरी रखेंगे कितना होना चाहिए, तो दो एक से दूसरे पौधे की दूरी दोस्तों 40 से 45 सेंटीमीटर होना चाहिए जो दूरी हो जाती है। अगर हम बात करते हैं दोस्तों पौधे की दूरी ये हो गई। अब बात आती है एक कतार, जैसे एक लाइन तो हम लगा दिए हैं तो दूसरी लाइन जो है कितनी दूरी पर होना चाहिए, तो एक लाइन से दूसरी लाइन की दूरी यानी एक कतार से दूसरे कतार की दूरी लगभग 60 से 65 सेंटीमीटर होना चाहिए। ठंड के मौसम में, जनवरी के मौसम में थोड़ा कम होता है तो भी ठीक रहता है, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर दोस्तों हम बात करते हैं खेत कैसा होना चाहिए, खेत भी हमें किस तरह का लेना है, तो खेत इसके लिए दोस्तों हमें जो है ऐसा चयन करना चाहिए उसमें पानी न टिके। अगर हम सिंचाई करें तो पानी नहीं टिकना चाहिए। अगर पानी टिक जाता है तो उसके वही पत्तियां जो है पीलेपन होने लगेंगे, पत्ती खराब होने लगेंगी, जिससे आपका जो ग्रोथ है वो रुक जाएगा और आपका जो पैदावार होना होगा घट जाएगा। अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि बुआई हमें किस तरह से करना चाहिए, जमीन उसके लिए समथल होना चाहिए या टेढ़ा बाकुल होना चाहिए, तो उसके लिए दोस्तों यानी कि टेढ़ा बाकुल का मतलब कि मेड़ारी, जो मेड़ होता है इधर उधर, तो उस तरह का होना चाहिए। अगर हम इसकी बुआई अच्छा से करना चाहते हैं, अच्छा ग्रोथ लेना चाहते हैं, तो जनवरी के मौसम में अगर आप बिजाई करते हैं तो इसके लिए दोस्तों सबसे बढ़िया होगा, सबसे अच्छा होगा कि आप जो है मेड़ारी पर करें। देखो समथल पर जो किया जाता है वहां पर थोड़ा दिक्कत होता है, <clears throat> आपको पानी की ज्यादा उसमें जरूरत पड़ेगी, पानी ज्यादा खपत होगा। मेड़ारी रहेगी तो क्या है कि पानी उसमें लगने का कोई चांस नहीं रहता है। मेड़ारी के ऊपर पौध रहेगा, मेड़ारी में आपको पानी देना है तो वो सबसे बढ़िया रहेगा। मेड़ारी पर आप करिए, उसमें ग्रोथ आपको मिलेगा और कम लागत भी होगी, पानी वगैरह सब चीज। लेकिन मेड़ारी बढ़िया माना जाता है, इसमें ग्रोथ होगा क्योंकि मिट्टी भी थोड़ा भुरभुरी ज्यादा मिल जाएगी, उससे उसको ग्रोथ भी आपको ज्यादा मिलेगा। अब दोस्तों आता है बीज के बारे में, कौन सा बीज कौन सा सीड्स हमें लेना है। एक दोस्तों बीज आता है पूसा भिंडी 5। ये दोस्तों भिंडी है जो जनवरी से लेकर आप जुलाई तक की बुआई कर सकते हैं, जनवरी से फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक की। इसका आप बुआई करके लाखों लाखों रुपया कमा सकते हैं और अच्छा इसमें आपको ग्रोथ भी मिलेगा, अच्छा बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों भिंडी की बुआई आप कर सकते हैं। इसमें काफी लोग जो है इस बीज का उपयोग कर रहे हैं। इसमें जो है पैदावार, इसे हम एक सदाबहार जो है बीज भी कह सकते हैं, जो बढ़िया बीज आपको हम बताए हैं। इसका जो है दोस्तों कई वर्षों से कई लोग जो इसका खेती कर रहे हैं और अच्छा से अच्छा और ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट कमा रहे हैं। और पिछेती खेती अगर करना है तो वही जुलाई के बाद आप कर सकते हैं, जून या जुलाई में वो पिछेती जाएगा, पिछेती में आपको बेनिफिट मिल जाएगा। और अगेती जनवरी से स्टार्ट करें। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।